हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि Au small finance bank limited यानी जो एयू बैंक होता है तो उसका आप Ifsc Code कैसे पता कर सकते हैं, आइए जानते हैं। वैसे तो तीन तरीके हैं जानने के लिए। एक तरीका है बैंक में जाकर, एक तरीका है पासबुक पे और एक तरीका है मोबाइल से। सिंपल आपको गूगल में जाना है इसके लिए, या गूगल क्रोम ब्राउज़र में कुछ भी ओपन कर लीजिए। यहाँ पे आप सर्च करें इस डब्बे के अंदर Ifsc Code search RBI, ये देख सकते हैं, इसे सर्च करिए, यही सर्च करिएगा, कुछ और मत सर्च करिएगा। यहाँ पे आपको मिलेगा IFSC MICR search, वरना देख लीजिए, ढूंढ लीजिए, ये आपको मिल जाएगा। इस पर टच करिए, ये पेज आपके पास आएगा। यहाँ पे आपको मिलेगा सिलेक्ट बैंक। अपना बैंक सिलेक्ट करिए कि आपका बैंक कौन सा है, तो आपको पता ही है आपका बैंक है एयू स्मॉल बैंक, तो ये रहा, इस पर टच करो। फिर कह रहा है यहाँ पे ब्रांच नेम। ब्रांच नेम का मतलब होता है कि आपकी ब्रांच कौन से एरिया में पड़ती है, यानी आपके ब्रांच की लोकेशन क्या है। इसका मतलब है कि आपका जो बैंक है वो कौन सी जगह पर है, आप पैसे जमा कराने जहां पर जाते हो या निकालने जाते हो वो कौन सी जगह है वो डालनी पड़ेगी। तो हमारी ब्रांच पड़ती है पटपड़गंज, तो दिल्ली में पड़ता है ये एक, तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है, आपको भी डाल देना है, यहाँ पे सही से डालिएगा। गेट बैंक डिटेल पे क्लिक करें, थोड़ा सा वेट करें, नीचे का आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे लक्ष्मी नगर हमारे जो जो एरिया है वो यहाँ पे है, पटपड़गंज पड़ता है यहाँ पे, उसके पास में ही है, ये दोनों सेम जगह पे हैं। यहाँ पे आपको मिल जाएगा आपका Ifsc Code. तो आप चेक कर लीजिएगा Ifsc Code सही है कि नहीं। इसे जानने के लिए आपको पीछे के चार पांच डिजिट होते हैं, इसे अपने अकाउंट नंबर से मिलाना है। लास्ट के या शुरू के अकाउंट नंबर जो हैं वो इस कोड से मिलते हैं, सेम होते हैं। तो अगर आपका अकाउंट नंबर और ये लास्ट के तीन चार डिजिट सेम है, इसका मतलब आपका Ifsc Code यही है। बाकी आप Ifsc Code डाल के बैंक का नाम भी पता कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।